Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. ये एक मेरा खूबसूरत ZZ plant है, indoor and shade loving plant है ये, और एक succulent प्लांट है। ये मैंने जो है 100 में परचेज़ किया था नर्सरी से लास्ट समर्स में। तो, तो इसमें जो है 3 से 4 जो है ब्रांचेस थी, और घर में काम होने की वजह से देखिए एक ही ब्रांच रह गई है। जैसे भी इसमें पानी डला डलता गया, बहुत ही कम पानी ये लाइक करता है, और एक Indoor plant है। और ये मैंने एक सेरेमिक के पोट में लगाया हुआ है। और समर्स में ही आई थिंक अगस्त या सितंबर में मैंने ना जो इसकी स्टेम्स ख़राब हुई थी एक दो, तो उनकी लीव्स ग्रो कर दी थी, और आपके साथ मैंने इसकी वीडियो भी शेयर किया था। और 4 लीव्स थे, और थे तो 6-7, तो 4 ही लीव्स जो हैं अच्छे से प्रोपोगेट हुए, और इनमें जो है मुझे सक्सेस मिल गया था। और जो अभी बाद में ख़राब हुए हैं उसमें से भी जो है 4-5 लीव्स निकले हैं, वो मैंने इंडोर ही रखे हुए हैं प्रोपोगेट करने के लिए, लेकिन उन्हें उनमें जो है अभी मुझे कोई भी ग्रोथ देखने को नहीं मिली है। तो ये लीव्स मुझे जो है लगाने थे, लेकिन टाइम ही नहीं मिल पा रहा था, तो आज मैंने कहा ये इन्हें मैं सॉइल में शिफ्ट कर ही दूं, क्योंकि ना अब दे, देखिए जैसे ये कोहरा सा पड़ रहा है, और अभी इनकी जो है नीचे जो बल्ब होता है और रूटिंग होती है बहुत अच्छे से हो चुकी है, तो अब इन्हें शिफ्ट करना ज़रूरी है। और ये देखिए ऊपर से ख़राब होने लग जाते हैं, क्योंकि ये मैंने ओपन स्पेस में रखे हुए थे। और जो ZZ plant है ये मैंने अपना जो है थोड़ा सा शेड में रखा हुआ था, तो अभी एक ही ब्रांच बची हुई है। तो ये मैंने मिट्टी की ना गुड़ाई कर दी है। जैसे कि आपको पता ही है succulent प्लांट है, तो succulent प्लांट्स को क्या होता है, वेल ड्रेन्ड सॉइल चाहिए होती है। तो ये मैंने काफ़ी भुरभुरी सी इसकी सॉइल बनाई हुई थी। और विंटर्स में तो पानी इससे बहुत ही ज़्यादा कम चाहिए, 20-25 दिन में एक बार छोटा सा वो भी हल्का सा स्प्रे करना होता है। मिट्टी वैसे भी विंटर में आपको पता है जल्दी ड्राई नहीं होती है। तो ये मैंने मिट्टी की जो है गुड़ाई कर दी है। और इसी पॉट में मुझे लगाना है, तो जैसे हमारे पास 4 लीव्स हैं, तो मैं 4 होल्स इसमें जो है बना दूंगा, ताकि जो है प्लांट हमारा जो लीफ है हमारा इन होल्स में अच्छे से लग जाए। और करना कुछ नहीं है, सिंपली होल में आपको इन्हें दबा देना, बस थोड़ा सा ध्यान रखना कि जो रूट है इसकी वो टूटे ना, ठीक है। ऐसे हम जो है इन होल्स में चार के चार होल्स हैं, चार लीव्स इनमें हम लगा देंगे। और अच्छे से आपको दबा देना है, नीचे प्रेस कर देना है, कोई भी इसमें हवा जाने का जो है चांस नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर वैसा हुआ तो आपकी जो रूट है वो जो है हवा लग के ड्राई हो जाएंगे और मरने का भी चांस हो सकता है। तो एक बार जब आपने इसमें मिट्टी में लगा दिया तो चारों तरफ से आप जो है अच्छे से इसे प्रेस कर दें। तो ऐसे ही मैं जो हूँ सारे लीव्स इसमें आ, लगा लूँगा। ये देखिए मैंने सारे लगा दिए हैं। और आपने ध्यान रखना है ज़्यादा लीफ ये नहीं कि हाफ लीफ आप मिट्टी में दबा रहे हैं, ऊपर ही ऊपर रखना है, ज़्यादा नहीं आपको दबाना है। जिसमें आपका बल्ब है और रूट है वो पोर्शन तो मिट्टी में जाने चाहिए, उससे थोड़ा सा ऊपर आपको आ, आ, लीफ डालना है, बिल्कुल आधा लीफ नहीं डालना है, नहीं तो फिर उसमें क्या होता है फंगस लगने का चांस हो जाता है। और ऊपर से आपको ना ऐसे पिंच ज़रूर करना है, अच्छे से आपको टाइटली प्रेस कर देना है ताकि इसमें एयर पॉकेट्स ना रहें और आसपास की मिट्टी को भी अच्छे से प्रेस कर दें, दबा दें। देखिए एक स्टेम बची है, अब ये भी डर है कि ये भी कब टाटा बाय बाय बोल दें, तो मैंने अभी जो है अपनी तरफ से जो है लीव्स लगा दिए हैं। और पानी हल्का हल्का पानी देना है, ज़्यादा नहीं देना है। वैसे तो मैंने काफ़ी दिन से इसे ड्राई रखा था, फिर भी मिट्टी इतनी ड्राई नहीं हुई है, मिट्टी में अभी भी काफ़ी मॉइस्चर है, लेकिन अभी ये लीव्स लगाई हैं तो पानी देना इन्हें कंपलसरी है, बस इतना ही पानी देना है आपको। और देखिए मिट्टी वेल ड्रेन्ड होने का देखिए कितना वेल ड्रेन्ड है, तो देखिए एकदम पानी इसने सोक कर लिया है। वैसे तो ये जो लीव्स लगाने थे मुझे अक्टूबर एंड में या नवंबर स्टार्ट में मिट्टी में ट्रांसफ़र कर देने चाहिए थे, मेरी गलती है क्योंकि मेरे पास टाइम भी नहीं था, क्योंकि अब बहुत तेज़ सर्दी है तो थोड़ा रिस्क हो जाता है, लेकिन फिर भी अपनी तरफ से मैंने लगा दिया। अब देखिए मुझे इनमें से प्लांट मिलता है या नहीं। वैसे चार पांच लीव्स मैंने अपने इंडोर भी रखे हुए हैं पानी में, वो भी ख़राब नहीं हुए हैं, लेकिन उनमें अभी टाइम लगेगा क्योंकि ठंड है ना, ठंड में प्रोपोगेशन में टाइम लग जाता है, और ख़ासकर जब आप ZZ plant को लीव से प्रोपोगेट करते हैं। तो आज मैंने फाइनली ये काम भी कर दिया। कितने दिन से मैं सोच रहा था कि इन्हें सॉइल में शिफ्ट करूं। बस अब आपको जो है इसे शेड में रखना है, बिल्कुल भी इस पर जो है धूप मिल जाए छनी हुई या फुल डे की, लेकिन रात में तो शेड में रखना ही है ताकि इस पर जो है कोहरा वगैरह सर्दियों का ना पड़े, नहीं तो इसकी लीव्स सारे ब्लैक से होने लग जाते हैं जैसे जो मैंने propagate किए थे वो। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।